गिरनार पहाड़ियों की तलहटी में बसा जूनागढ़ इतिहास को अपने में यूं समेटे है जैसे भारतीय संस्कृति का प्रतिनिधित्व उसे मिला हुआ है। अशोक के चौदह शिलालेख जो कहते हैं वो मानो बिंदु हों जिन पर जनता अपने प्रतिनिधि से पूछे कि इन पर आपने क्या काम किया। देश काल और परिस्थिति से इनका उतार चढ़ा आप महसूस कर सकते हैं, लेकिन इनकी प्रासंगिकता से इनकार करना मुश्किल है। ये निम्न प्रकार हैं। नंबर एक, पशु बलि की निंदा की गई है। नंबर दो, मनुष्य और पशु दोनों के लिए चिकित्सा व्यवस्था का उल्लेख है। नंबर तीन में राजकीय अधिकारियों को यह आदेश दिया गया है कि हर पाँच वर्ष के उपरांत वो दौरे पर जाएं। कुछ धार्मिक नियम भी इस शिलालेख में वर्णित हैं। नंबर चार, धर्म से संबंधित कुछ नियम इसमें बताए गए हैं। जो तीन में जो नियम बताए गए हैं उनके अतिरिक्त जो शेष नियम हैं वो चार में बताए गए हैं। नंबर पाँच, धर्म महामात्रों की नियुक्ति की बात है। नंबर छः में आम नियंत्रण की शिक्षा दी गई है। सात और आठ शिलालेख अशोक की तीर्थ यात्राओं के बारे में उल्लेख करते हैं। नंबर नौ में शिष्टाचार का उल्लेख है। नंबर दस में राजा और उच्च पदाधिकारी हर क्षण प्रजा के हित के बारे में ही सोचें। नंबर ग्यारह, धर्म के वरदान को सर्वोत्कृष्ट बताया गया है। नंबर बारह, सभी प्रकार के विचारों के सम्मान की बात कही गई है। नंबर तेरह, कलिंग युद्ध का वर्णन है और इसके बाद अशोक के हृदय परिवर्तन की बात है। नंबर चौदह में धार्मिक जीवन जीने की प्रेरणा दी गई है। ये चौदह शिलालेख आज भी जैसे पूछ रहे हों कि सरकार के प्रतिनिधियों तुमने क्या किया। जूनागढ़ के मायने हैं पुराना किला। इतिहास के तबील अरसे को अपने आगोश में लिए हुए यह शहर इसके लिखित प्रमाण भी देता है। अशोक के शिलालेखों की बात हमने अभी की है। इसके अतिरिक्त सौराष्ट्र में आप इतिहास को सिंधु सभ्यता के काल में जाता हुआ अपनी आंखों से देखते हैं। पूरा सौराष्ट्र आपको चिलचिलाती धूप में भी जलने नहीं देता और आप समुंदर की ठंडी बयार महसूस करते हैं। इतिहास को जैसे पन्ने पलट पलट कर बढ़ता हुआ अपने नज़दीक आता हुआ देखते हैं। अशोक के ही अभिलेखों पर शक शासक रुद्रदमन के अभिलेख उत्कीर्ण हैं और गुप्त वंशी स्कंदगुप्त के भी। शक शासक रुद्रदमन के अभिलेख संस्कृत का पहला शिलालेख माना गया है। अफ्रीका के अतिरिक्त यहीं गिरनार में शेर को अपने प्राकृतिक आवास में देखा जा सकता है। कुल मिलाकर हिंदू, बौद्ध, जैन, मुसलमान तहजीब को यकजा देखना हो, उसके तारों को जोड़ना हो तो आपको जूनागढ़ वो सब कुछ देगा जिसके आप हामी हैं। जूनागढ़ का बाबी राजवंश उन्नीस सौ सैंतालीस तक यहाँ काबिज रहा।
इतिहास से निकलकर हम बाहर आते हैं तो गुजराती चुनाव की सरगर्मी में एक और इतिहास बनता हुआ देखते हैं। बीजेपी के टिकट पर चुनाव लड़ने वाले महेंद्र मशरू, जो रिकॉर्ड सातवीं बार की जीत के लिए मैदान में हैं। महेंद्र मशरू अपनी साधारण लाइफस्टाइल के लिए जाने जाते हैं। उन्हें जूनागढ़ का शेर कहा जाता है। अपनी बेहद साधारण लाइफस्टाइल के लिए जाने जाने वाले मशरू छह बार जीतने पर भी मंत्री पद से नहीं नवाजे गए हैं। ये पार्टी के अंदर की सियासत को बताता है। आपका बेहतर होना ही राजनीति में सब कुछ नहीं है। अब की बार बीजेपी सरकार बनती है तो मशरू पर सभी की निगाहें रहेंगी। अशोक के चौदह शिलालेखों में जो आचार विचार, धर्म, नियम और प्रतिनिधि के कर्तव्य की बात कही गई है, उसकी प्रतिछाया हम महेंद्र मशरू में देख सकते हैं। khabar station की रिपोर्ट।